सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग पाश्चात्य दर्शन में जो प्राचीन ग्रीक दार्शनिक है, उनके बारे में जानते हैं कि उनके सिद्धांत क्या थे, वे किस चीज़ को स्वीकार करते थे। थोड़ा सा है, उसको आप लोग जानिए, ध्यान से सुनिए। देखिए, जो ग्रीक दर्शन के प्रारंभिक दौर में थेलीज जो थे, वे जल को, एनेक्जिमेंडर ने एपीरन अर्थात असीमित द्रव्य को और एनेक्जिमीनीज ने वायु को सृष्टि का मूल आधार मान, जो सृष्टि बनी हुई है इनको, इन्हीं के आधार पर इसकी व्याख्या वो लोग क्या कहते हैं, करते हैं। कहते जो ये तीनों विचारक थे वो आयोनियन संप्रदाय से संबंधित थे। एने, जो एनेक्जिमेंडर थे या एपेरिन जो दिया हुआ है कि एपिरन असीमित द्रव्य जो है महत्वपूर्ण स्थान मानते हैं। इनका ये ऐसा नहीं किया कि वायु या फिर जल या फिर किसी एक चीज़ को मान के सृष्टि का आधार माने, इनका एक अलग ही था। उनकी रुचि जगत के एक सार्वभौमिक कारण की खोज करने की थी। अब पाइथागोरस को देखते हैं। पाइथागोरस एक गणित प्रेमी थे, गणित के प्रेमी थे और एक दार्शनिक भी थे। ये क्या करते थे जो पाइथागोरस थे, इनका कहना था जो आत्मा है यह आती जाती है, मतलब आत्मा के आवागमन सिद्धांत में विश्वास करते थे। वे संख्या को सृष्टि की उत्पत्ति का आधार माना था। जो मतलब सृष्टि उत्पन्न हुई है तो संख्या के आधार पर बताए थे कि सृष्टि इसी आधार पर उत्पन्न हुई है। संख्या की मूल इकाई दो होती है, एक सम होती है, एक विषम होती है। सम एवं विषम क्रमशः असीमित एवं सीमित से संबंधित है। क्योंकि विषम संख्या का विभाजन दो से नहीं हो सकता, अतः यह सीमित है। परंतु सम संख्या जो है दो से विभाजित हो जाने का असीमित है। आपने देखा होगा, गणित में पढ़े होंगे आप लोग कि जो विषम संख्या अर्थात मान लेते हैं तीन हुआ, एक हुआ, सात हुआ, पाँच हुआ, ये सब देखेंगे तो दो से विभाजित नहीं होता है। जो लोग गणित पढ़े वो समझेंगे कि वो क्या दो से विभाजित नहीं होता। जब दो से विभाजित नहीं हुआ, इन्हें का नाम तो वो सीमित है, वहीं पर स्थिर है। और जैसे चार हुआ, आठ हुआ, छः हुआ, ये सब क्या करते हैं, दो से विभाजित हो जाते हैं, तो इनको मानते हैं असीमित है। तो जो विषम था वह सीमित हो गया, जो सम था वह असीमित हो गया। इसलिए असीमित हुआ क्योंकि दो से विभाजित हो गया, कटता चला गया ना, और जो विषम था वो कटा ही नहीं, इसलिए उस सीमित मतलब सीमा में रहना मतलब सीमित हो गया, एक उसके दायरे का पता चल गया। पाइथागोरस के अनुसार सम एवं विषम एक एवं अनेक है। जैसे आपने देखा होगा, जो विषम है वही स्थिर, जो सम है वो अस्थिर, कटता चला जाता है। प्रकाश एवं अंधकार, इन्होंने माना कि इस तरह से विपरीत हैं, जो सम और विषम है, एक और अनेक, अंत और अनंत, प्रकाश एवं अंधकार, काला एवं सफेद, दायां और बायां, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, स्थिरता और गति, सरलता एवं वक्रता, शुभ एवं अशुभ, वर्ग एवं आयत, ऐसे परस्पर विरोधी युग्मों जो है, युग्म है, जिनसे जगत की उत्पत्ति हुई है। ना जगत की उत्पत्ति हुई इन्हीं से जो विरोधी चीजें हैं इन्हीं से इनकी उत्पत्ति हुई है, एक दूसरे के विरोधी चीजों से। उल्लेखनीय है कि पाइथागोरस के अनुयायियों का मानना था कि विश्व के केंद्र, जो विश्व का जो केंद्र है पृथ्वी नहीं बल्कि अग्नि है। इस केंद्रीय अग्नि के चारों तरफ पृथ्वी और सूर्य परिभ्रमण करते घूमते रहते। जैसा कि हम लोग आज जानते हैं कि सूर्य के चारों तरफ जो पृथ्वी चक्कर लगाती है, लेकिन जो पाइथागोरस का कहना था उस समय वो कहते हैं नहीं अग्नि है, अग्नि के चारों तरफ जो पृथ्वी और सूर्य है ये सब चक्कर लगाते हैं, परिभ्रमण करते घूमते रहते हैं। लेकिन आगे चलकर इस चीज़ को काट दिए थे कौन? प्लेटो और अरस्तु ने। इसको नहीं माना, कहा नहीं ऐसा नहीं है, ये जो आप बता रहे हो पाइथागोरस जी ये गलत है, ऐसा नहीं है कि अग्नि है और उसके चारों तरफ हमारी पृथ्वी और जो सूर्य है चक्कर लगा रहे हैं, ऐसा नहीं है, इसको अस्वीकार कर दिए थे। पाइथागोरस ने अपने नाम से एक समाज की स्थापना किया। जैसे आप जानते हैं पाइथागोरसी समाज, पाइथागोरसी समाज की स्थापना पाइथागोरस ने किया था। जैसा कि आप देखते हैं भारत में जैसे बौद्ध, सिख है ना, एक समाज बना हुआ है ना, तो वैसे ही पाइथागोरसी समाज का भी निर्माण हुआ था। पाइथागोरस ने स्वयं किया था, उनके जो अनुयायी थे मानने लगे थे। पाइथागोरसी समाज के धार्मिक और नैतिक विचार अत्यंत कठोर थे, मतलब जो नियम बनाए थे बड़े ही कठोर थे। वे बाह्य आचरण की पवित्रता के साथ साथ आंतरिक जीवन की शुद्धता पर बल देते थे। कहते थे कि जितना बाहर सब शुद्ध हो उतना अंदर से आंतरिक मन भी आपका क्या होना, शुद्ध होना चाहिए। उस पर बहुत ज़्यादा इनका बल था। पाइथागोरस को आत्मा के आवागमन सिद्धांत का प्रवर्तक माना जाता है। जो आत्मा मतलब आती और जाती है, आवागमन, तो इसका इन्होंने प्रवर्तक माना गया। उनके अनुसार जो पाइथागोरस थे वो कहते थे कि जो शरीर आत्मा का बंदी गृह है, मतलब यह घर एक प्रकार का है, यह बंदी गृह है। मानव आत्मा जो होती है, मानव आत्मा ये दैवी संपत्ति, ईश्वर की संपत्ति है। पाइथागोरस गणित प्रेमी होने के साथ साथ नैतिक जीवन के भी समर्थक थे। मतलब ये जीवन को एक नैतिकता से जीने का मानते थे कि नैतिकता पूर्वक ही जीवन को जीना चाहिए।
पाइथागोरस जो गोरस थे उनके बाद आए थे पार्मेनाइडीज। तो पार्मेनाइडीज कौन थे? ये प्राचीन ग्रीक दार्शनिक थे। इनको भी समझते थोड़ा सा इनके बारे में। देखिए, इलियाई संप्रदाय को एक व्यवस्थित विचारधारा के रूप में स्थापित करने का श्रेय पार्मेनाइडीज को है। ये इलियाई संप्रदाय को किए थे। उनके अनुसार सृष्टि का मूल आधार एक अपरिवर्तनशील, अद्वितीय, अविनाशी और कूटस्थ विशुद्ध सत्ता है। विश्व में दृश्यमान गति परिवर्तन आदि एक इंद्रियजन भ्रम है। ये कहते हैं कि जो हम बाहर देखते हैं गति परिवर्तन हो रहा है संसार में अनेक प्रकार का ना, तो यह कहते हैं इंद्रियजन्य भ्रम है। हमारो आंखों को जो देखते हैं भ्रम है, ये सत्य नहीं है, ये गलत झूठा है, भ्रम है। जैसे आप देखते हैं पानी में चंद्रमा को अगर पानी हिला दिया, चंद्रमा नाचता हुआ दिखता है, लेकिन होता क्या है, चंद्रमा तो ऊपर स्थिर है, वो कहाँ नाचता है? पानी हिलने की वजह से चंद्रमा हमें नाचता हुआ दिखाई देता है। वैसे कह रहे जगत जो है ना, ये जो आप देख रहे परिवर्तनशील है ना, ये, ये इंद्रियजन भ्रम है। इंद्रियों में गड़बड़ी है, इसकी वजह से क्या होती है, भ्रमित लगता है, भ्रम है कि ये सब परिवर्तनशील नहीं, स्थिर है। कहते हैं इसे व्यवहारिक दृष्टि, कहते हैं इसे व्यवहारिक दृष्टि कहा जा सकता है। परम सत्य का ज्ञान केवल बुद्धि से हो सकता है। विशुद्ध सत्य का बोध कराने वाला बौद्धिक दृष्टिकोण ही सत्य का मार्ग या परमार्थिक दृष्टि है। चूंकि सत्य कूटस्थ, निर्विकार, नित्य एवं स्थिर है। को जो सत्य होता है वो नित्य, निर्विकार है, कोई आकार नहीं, वो स्थिर और सत्य है। इसलिए इससे किसी चीज की उत्पत्ति होने का प्रश्न ही नहीं उठता। समस्त उत्पत्ति एवं परिवर्तन एक इंद्रिय जन्म जो होता है विश्वास मात्र है, वास्तविक नहीं है। वास्तविक नहीं। परमेनाइडीज ने ही सबसे पहले इंद्रियानुभव एवं बुद्धि में भेद किया था। इन्होंने ही इंद्रिय अनुभव, ठीक है, और बुद्धि में क्या किया था, भेद किया था, अलग अलग विभेदन किया था कि जो हम हाथों से छूते हैं ना, वो इंद्रिय अनुभव है, अपने शरीर जो इंद्रियां हैं उनके द्वारा जो अनुभव होता है, और बुद्धि भेद किया था। सत्य का बोध बुद्धि के द्वारा ही, इनका कहना था कि जो सत्य है, सत्य, उसका बोध, उसका ज्ञान हमें बुद्धि के द्वारा हो सकता है, इंद्रियों के द्वारा नहीं। इंद्रियों के द्वारा ज्ञात जगत परिवर्तनशील आभास मिथ्या। अगर इसकी इंद्रिय के द्वारा आप करते हैं तो परिवर्तनशील आभास मिथ्या ज्ञान होगा, सत्य नहीं हो सकता। उनके अनुसार सत्य की उत्पत्ति कभी असत से नहीं हो सकती। उन्हें कहना था कि जितने भी संसार में चीज़ दिख रहे हैं सब असत हैं, क्योंकि इंद्रियजन भ्रम है और इससे जगत का निर्माण तो हो ही नहीं सकता है। सत उद्भव विकास एवं विनाश से परे है।
जो सत है न उसका उत्पत्ति हुआ और न ही उसका कभी विनाश ही हो सकता है, क्योंकि वो स्थिर है। इस प्रकार पार्मेनाइडीज के सत्य के सिद्धांत से प्लेटो के प्रत्ययवाद सिद्धांत क्या है, प्रभावित थे। अब थोड़ा सा हेराक्लाइटस को देख लेते हैं, जो है हेराक्लिटस, ये क्या कहते हैं, ये भी प्राचीन ग्रीक दार्शनिक हैं। ये कहते हैं पार्मेनाइडीज के ही समकालीन हेराक्लिटस ने इलियाई दर्शन के विपरीत संभूति का सिद्धांत प्रतिपादन किया था। उनके अनुसार परिवर्तन ही सत्य है। जैसे कि पार्मेनाइडीज माना कि स्थिरता नहीं, इन्होंने परिवर्तन को सत्य माना हेराक्लिटस ने। कहते हैं स्थिरता और अभेद असत्य है, जगत की प्रत्येक वस्तु स्थिर नहीं है। हेराक्लिटस ने अग्नि को ही मूल परम तत्व माना है, अग्नि को ही समस्त परिवर्तन का आधार माना कि संसार में जितने भी परिवर्तन होते हैं ना, सब अग्नि के कारण होते हैं। यह हेराक्लिटस का है। यह मूल अग्नि ही जीवन एवं बुद्धि का स्रोत है। स्थिरता इंद्रिय जन भ्रांति के कारण होती है। हेराक्लिटस के संभूति सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक वस्तु क्षणिक है। जैसे आपने देखा होगा जो बौद्ध दर्शन में क्षणिकवाद था ना, उसी के अनुसार हेराक्लिटस भी कहते हैं। संभूति सिद्धांत उसी वही है, वो क्षणिकवाद है। उनके अनुसार कोई वस्तु जो कोई वस्तु क्षणिक है, है भी और नहीं भी है। एक ही काल में वस्तुओं का होना और न होना उनका स्वभाव है। उनके इस सिद्धांत को संभूति का सिद्धांत कहते हैं। उन्होंने सामंजस्य सिद्धांत का प्रतिपादन भी किया। इसके अंत कहते हैं इसके अंतर्गत से परस्पर विरोधी शक्तियों के समन्वय हो जाते हैं। विरोध से आशय परिवर्तन से एक भौतिक तत्व दूसरे में परिवर्तित निषेध के द्वारा होता है। गतिशील जीवन के लिए विरोध का होना आवश्यक है। हेराक्लिटस का दर्शन सापेक्षतावादी के साथ बुद्धिवादी भी था। तो ये हेराक्लिटस, हम लोगों ने देखा पाइथागोरस, पार्मेनाइडीज और हेराक्लिटस, तीनों जो थे प्राचीन ग्रीक दार्शनिक थे। इनके बारे में हम लोग जानें। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण। सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग प्राचीन ग्रीक दर्शन में डेमोक्रेटस के बारे में जानेंगे। जो डेमोक्रेटस है वो परमाणुवादी दार्शनिक है। क्या है उसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं। देखिए, डेमोक्रेटस परमाणुवादी दार्शनिक था। डेमोक्रेटस ने भौतिकी, गणित, नीतिशास्त्र इत्यादि का गहन अध्ययन करने के बाद परमाणुवाद की स्थापना की। परमाणुवादी डेमोक्रेटस ने एम्पेडोक्लीज की मूल मान्यताओं को ग्रहण करके उसके दर्शन की कमियों को दूर किया। उनके अनुसार परमाणुओं में गुणात्मक भेद नहीं है, ये एक दूसरे से आकृति, रूप, वजन आदि दृष्टियों से भिन्न होते हैं। जैसे कोई भी परमाणु होता है तो उसकी आकृति अलग-अलग होती है, रूप अलग हो सकता है, वजन अलग हो सकता है। इन दृष्टियों से वो क्या होते हैं, उनमें भेद हो सकता है। परमाणुओं में गति स्वतः होती है, जो परमाणु गति करते इधर उधर उनकी स्वतः है। गति परमाणुओं की प्रमुख विशेषता है। यह स्वतः गतिशील परमाणु आकाश की स्थिति को स्वीकार करते हैं। ये परमाणु उत्पत्ति तथा नाश से रहित है। ये अतीन्द्रिय एवं नित्य जड़ तत्व हैं। समस्त भौतिक वस्तुएं या पिंड इन परमाणुओं के संघात है। जैसा कि आप जानते हैं परमाणु, परमाणु कौन होता है? वो जो किसी भी संघात, आप मान ले कोई पदार्थ, उसको तोड़ते गए, तोड़ते तोड़ते गए, तोड़ते तोड़ते एक ऐसा अंतिम भाग आएगा जिसको तोड़ा नहीं जा सकता है, वही परमाणु है। तो ये कह रहे हैं कि उन परमाणुओं से मिलके ही किसी वस्तु का निर्माण, भौतिक वस्तुएं चाहे पिंड हैं, जो भी निर्माण हो रहा है इस भौतिक जगत में, सब उसी का संघात, संघात मतलब मिला हुआ रूप होता है। जैसे मान लीजिए कि छोटे-छोटे कड़ों से मिलकर एक पहाड़ तैयार हो जाता है। अगर नहीं समझ में आ रहा तो इस तरह समझिए कि जैसे छोटे-छोटे ईंट होते हैं, एक एक ईंट, एक एक ईंट से बिल्डिंग तैयार हो जाती है। बिल्डिंग कितनी ऊंची होती है, तो ईंट को मान लीजिए कड़, और देखिए बिल्डिंग कितना बड़ा संघात है, तैयार है। वही बता रहे हैं कि, कि जो परमाणुओं से मिल के ही भौतिक वस्तुएं और पिंड, इन परमाणुओं से क्या होता है, संघात है, मतलब कि एक रूप हो जाता है, एक नए रूप में परिवर्तित हो जाते हैं, मतलब उनसे मिल के बनते हैं। डेमोक्रिटस के अनुसार परमाणुओं में स्वतः गति होती है, वे यांत्रिक नियमों के कारण गतिशील हैं। परमाणुओं एवं गति का कोई कारण नहीं होता। जो परमाणु भारी होते हैं वे नीचे की ओर गिरते हैं। बड़े परमाणु अधिक वेग से गिरते हैं और छोटे परमाणु कम वेग से आकाश में गिरते हैं। भारी परमाणु हल्के परमाणुओं की अपेक्षा अधिक वेग से गिरते हैं। जैसा कि आप जानते हैं वजन ज़्यादा है और ऊपर से कोई वस्तु अगर छोड़ी जाए तो उसकी तीव्रता, उसकी गति बहुत तेज होगी हल्के की अपेक्षा। आप कभी देख लीजिए, एक ढेलों को ले लीजिए और उसको छत से गिराइए और एक कागज़ को ले लीजिए, उसको भी गिराइए, पहले कौन आएगा नीचे? ढेला आएगा, न कि कागज़ का टुकड़ा। तो जो छोटा परमाणु से कागज़ मान लीजिए, जो बड़ा परमाणु से ढेला मान लीजिए, तो जो बड़े परमाणु होते हैं वे बहुत तेज़ी से नीचे की तरफ गिरते हैं और जो छोटे परमाणु होते हैं उनकी अपेक्षा बहुत कम वेग से नीचे की तरफ गिरते हैं।
परिणाम स्वरूप उसमें संघर्ष होता है। इस संघर्ष के कारण हल्के परमाणु ऊपर की ओर फेंक दिए जाते हैं। इसके परिणाम स्वरूप तीव्र गति उत्पन्न होती है। इसके बाद समान आकार एवं भार वाले परमाणु संगठित हो जाते हैं। जो परमाणु अधिक भारी होते हैं वे केंद्र में स्थित हो जाते हैं। इन परमाणुओं से ही वायु की उत्पत्ति होती है। हल्के परमाणुओं से ही नक्षत्र की उत्पत्ति होती है। देखिए जो डेमोक्रिटस फिलोसफर है, दार्शनिक है, इनका कहना है क्योंकि परमाणुवादी हैं, तो परमाणुवाद के अपने परमाणु के आधार पर ही सृष्टि की संरचना को ही बता रहे हैं। इनका कहना है कि जब परमाणु नीचे की तरफ गिरते हैं तो आप जान रहे कि जो बड़े परमाणु हैं, जो भारी परमाणु वो बहुत तीव्रता से गिरते हैं, हल्के परमाणु तो धीरे धीरे गति से आते हैं। अब होता क्या है कि जो हल्के परमाणु होते हैं वे ऊपर की तरफ फेंक दिए जाते हैं, मतलब ऊपर चला जाता है, और जो भारी परमाणु वो तीव्रता के साथ नीचे आता। अब एक एक भार, अगर समान भार के परमाणु हैं, अब एक ही वेग से गिरेंगे तो धीरे धीरे क्या होते हैं, एक पास आ जाते हुए संगठित हो जाते हैं, और उसमें जो सबसे वजनी होता है केंद्र में होता है, बाकी सब उसके अगल बगल हो जाते हैं। और कहते हैं उसी से वायु जो हवा है उसकी उत्पत्ति होती है। और जो हल्के नक्षत्र होते हैं, जो हल्के परमाणु होते हैं, जो ऊपर की तरफ फेंक जाते हैं, फेंके जाते हैं, तो उससे क्या होता है, उस हल्के परमाणु जो होते हैं वही नक्षत्र की उत्पत्ति उससे हो जाती है, क्योंकि ऊपर की दिशा में गए, आकाश में हो गए, तो नक्षत्र ग्रह जो हैं वो हल्के परमाणु नक्षत्र बन जाते हैं। कहते परमाणुवादियों के अनुसार मानव आत्मा परमाणुओं से पृथक तत्व नहीं है, आत्मा इन परमाणुओं के विशेष संयोग से उत्पन्न होती है। अब आत्मा जो है, आप लोगों ने जो जाना है कि आत्मा नाम की जो चीज़ है वह भी डेमोक्रिटस कहते हैं कि परमाणु से अलग नहीं है, परमाणु के संयोग से ही आत्मा भी उत्पन्न होती है। आत्मा प्रत्यक्ष और बुद्धि से ज्ञान प्राप्त करती है। प्रत्यक्ष की अपेक्षा बौद्धिक चिंतन से अधिक स्पष्ट ज्ञान होता है। इनका कहना था कि जो आत्मा है वह प्रत्यक्ष मतलब जो भी इंद्रियानुभव चीज़ है उनको देखता है और बुद्धि से ही उसे क्या होता है, ज्ञान प्राप्त होता है। लेकिन इसमें बोलता है कि प्रत्यक्ष की अपेक्षा बुद्धि से जो ज्ञान प्राप्त होता है वह चिंतन काफ़ी स्पष्ट होता है। अन्य प्राचीन ग्रीक दार्शनिकों के समान डेमोक्रिटस भी बुद्धिवादी है। डेमोक्रिटस के अनुसार बुद्धि ही आत्मा की सर्वोत्तम क्रिया है। मनुष्य के समान देवता भी परमाणुओं के ही संघात है। अब देखिए इन्होंने बोला जो देवता हैं, देवी देवता हैं, वे लोग परमाणुओं के संयोग से ही बने हुए हैं।
इस प्रकार से क्या है कि मनुष्यों के समान देवता भी मरणशील है, देवताओं की भी मृत्यु होती है। क्योंकि देवता जो है अधिक बुद्धिमान होते हैं, इस कारण से वो जो होते हैं बुद्धिमान होते हैं, इस कारण से मनुष्य से अधिक शक्तिशाली होते हैं देवता लोग। इससे स्पष्ट है कि परमाणुवादियों की नैतिक मान्यताएं भौतिकवादी सिद्धांतों पर आश्रित नहीं है। उनके अनुसार आनंद का सर्वश्रेष्ठ मार्ग आत्मा की शांति, समन्वय एवं निर्भयता है, जो आत्मिक शक्तियों को जागृत करने से प्राप्त होती है। यह कहना था कि जो ये डेमोक्रिटस है, ये परमाणु को तो माना है, उसी के आधार पर इन्होंने कहा है कि नैतिक मान्यताएं भौतिक सिद्धांतों पर आश्रित नहीं है। उनके अनुसार आनंद आनंद सर्वश्रेष्ठ आत्मा के लिए जो होते शांति, समन्वय, एकता और निर्भयता ये होनी चाहिए। जो आत्मिक जो आत्मिक जो शक्तियां हैं उसको जागृति, जागृत बनाए रखता है। कहते इस प्रकार डेमोक्रिटस ने बौद्धिक चिंतन को महत्व दिया। इस प्रकार से देखा है कि बुद्धिवादी है, तो इनका कहना था बुद्धिवादी होने के नाते जो डेमोक्रिटस है, जो डेमोक्रिटस है उसका अधिक महत्व है। इनका कहना था कि व्यक्ति के अंदर बौद्धिक चिंतन ज़्यादा होना चाहिए। बौद्धिक चिंतन के कारण ही वह कुछ भी करने को, मतलब कुछ भी चीज़ें जो होता है चिंतन करने से ही आत्मा को शांति मिलती है और एकता बनी रहती है। तो ये डेमोक्रिटस थे जो परमाणुवादी थे और परमाणु के आधार पे ही यह अपनी व्याख्या करते हैं। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।